सपने में सफेद स्रीवलिंग देखना एक बहुत ही अच्छा और शुप सपना माना जाता है जो कि जीवन में चल रही हर तरह की परेशानियों के जल्द ही खत्म होने की और तुसंकेत करता ही है साथ ही यह सपना जीवन में चारों और से मिलने वाली खुशियों और सपलताओ की और भी इशारा करता है जिसको सपने की विभी नवस्थाओ के माध्यम से सही से समझा जा सकता है जैसे अगर कोई सपने में किसी मंदिर में सपेद सीवलिंग को देखता है तो यह सपना जीवन में जल्द ही किसी बड़ी मनोकामना के पूरा होने की और इशारा करता है और साथ ही यह सपना घर परिवार में बढ़ने वाली सुक समरद्धी की और भी संकेत करता है और अगर कोई सपने में सपेज सीवलिंग पर दूद जल बेल पत्र आदी चढ़ाते हुए देखता है तो यह सपना भी काफी अच्छा माना जाता है और आपकी किसी मनोकामना के जल्द ही पूरा होने की ओर संकेत करता है या आपको अपने किसी काम या योजना में बड़ी पलता हासिल होगी इस बात की ओर यह सपना इशारा करता है और अगर कोई सपने में सपेज सीवलिंग की पूजा करते हुए देखता है तो यह सपना भी जीवन में तरक्की के लिए मिलने वाले नए अवसरों की ओर इशारा करता है जिसमें आपको सपलता भी निश्चित ही मिलेगी और अगर कोई सपने में सफेद सीलिंग पर बैठे नाग या साप को देखता है तो यह सपना जीवन में आध्यात्मिक उन्नती के कारण होने वाले बहुत से पोजिटिव बदलावों की और ही संकीत करता है जिसके कारण आपको खुद ही अपनी परेशानियों के सोल् देखता है तो यह सपना जीवन में चारों और से मिलने वाली खुशियों और सफलताओ की और ही संकीत करता है जिसके कारण आप जल्द ही खुद को बहुत ही जादा भागयसाली महसूस करेंगे